फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि हमारे नेटवर्क में किन किन कारणों से स्पीड स्लो होती है, वह नेटवर्किंग केबल कितने तरीके की होती है, वह हमें दो कंप्यूटर को आपस में कनेक्ट करना हो तो हम उसको कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे हमारे नेटवर्क में कौन सी डिवाइस सूटेबल रहेगी जिससे हमें काफ़ी स्पीड मिल सके। फ्रेंड्स, अगर आपकी नेटवर्किंग स्लो है, अगर आपके ऑफिस में कोई सॉफ्टवेयर चलता है जो नेटवर्क पर शेयर है, आपकी नेटवर्किंग की स्पीड कम होने के कारण वह अन्य कंप्यूटर में भी स्लो चलेगा, वह कभी कभी उसमें एरर भी आ सकती है। आप भले ही लाखों रुपए के कंप्यूटर लगा लें, अगर आपकी नेटवर्किंग स्पीड स्लो है तो आपका सॉफ्टवेयर स्पीड से काम नहीं कर सकता। फ्रेंड्स, हमारी नेटवर्किंग केबल में चार पेयर वायर होते हैं। चार पेयर वायर का मतलब उसमें आठ तार होते हैं। अगर आप 100 एमबीपीएस का लैन कार्ड यूज़ करते हैं तो सिर्फ चार वायर ही यूज़ होते हैं, जिसमें से दो वायर में डेटा ट्रांसमिट होता है व दो वायर डेटा रिसीविंग के लिए यूज़ होते हैं। लेकिन अगर आपका लैन कार्ड एक हज़ार एमबीपीएस सपोर्ट करता है तो आपके नेटवर्क केबल के आठों वायर काम करते हैं, जिसमें से चार वायर पर डेटा सेंडिंग होता है व चार वायर पर डेटा रिसीविंग होता है। फ्रेंड्स, बाई चांस किसी कारण से अगर आपका एक पेयर तार ख़राब भी हो जाए तो ज़रूरी नहीं है कि आपकी नेटवर्किंग बंद हो, आपकी नेटवर्किंग में डेटा ट्रांसफ़र स्पीड कम हो जाएगी। इसको चेक करने के लिए आप नेटवर्क केबल टेस्टर टूल का यूज़ कर सकते हैं, जिसके द्वारा आप अपनी केबल में कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं कि आठों पेयर काम कर रहे हैं या नहीं। फ्रेंड्स, आप कैसे चेक करेंगे कि आपका लैन कार्ड एक हज़ार एम बी पी एस का है कि नहीं, इसका तरीका मैं वीडियो के आखिरी में बताऊंगा, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आपने यूट्यूब चैनल pkssachin को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। जब आप सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करेंगे तो उसके बगल में एक बेल का आइकन दिखाई पड़ेगा, उस बेल के आइकन पर क्लिक करें। फिर आपको एक मैसेज आएगा, वहाँ सेंड मी ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके सेव कर दें। अगर आपने मोबाइल पर वीडियो को ओपन किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, फिर उसके बगल में बेल के आइकन पर क्लिक कर दें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो के नीचे लाइक बटन पर क्लिक करना ना भूलें। आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करके सपोर्ट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा ऐसी यूजफुल वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ। फ्रेंड्स, हम लोग जो नेटवर्किंग केबल यूज़ करते हैं उसमें आठ तार होते हैं। उन आठ तारों के कनेक्टर को बनाने के लिए दो स्टैंडर्ड कलर कोडिंग का यूज़ किया जाता है। अगर आपकी नेटवर्किंग राउटर के थ्रू है, यानी कि आपका राउटर के थ्रू कंप्यूटर और लैपटॉप आपस में नेटवर्क किए गए हैं, तो आप जो कलर कोडिंग का यूज़ करेंगे दूसरी तरफ भी वही कलर कोडिंग का यूज़ करना होता है। अगर लेकिन अगर आपको सिंगल केबल के थ्रू नेटवर्किंग करना है, यानी कि सिंगल केबल के थ्रू आपको दो कंप्यूटर या लैपटॉप को आपस में कनेक्ट करना है, तो कलर कोडिंग बदल जाती है। आप एक तरफ जो कलर कोडिंग यूज़ करते हैं तो दूसरी तरफ कलर कोडिंग बदल के यहाँ का डेटा सेंडिंग वहाँ का रिसीविंग हो जाता है तथा दूसरी तरफ वाले कनेक्टर का डेटा सेंडिंग यहाँ का रिसीविंग हो जाता है। फ्रेंड्स, अधिकतर नेटवर्किंग स्पीड स्लो होने के कारण यह भी होता है कि आप जो चार पेयर का वायर यूज़ करते हैं उनमें से अगर एक पेयर काम नहीं कर रहा है तो नेटवर्किंग तो चलती रहती है, मगर आपको स्पीड कम मिलती है।
आप यहाँ इस फोटो में देख रहे हैं, अगर आप 100 एमबीपीएस वाली नेटवर्किंग करते हैं तो एक, दो, तीन और छः नंबर के तार पे डेटा ट्रांसमिट होता है। लेकिन अगर आप एक हज़ार एम बी पी एस वाले लैन कार्ड का यूज़ कर रहे हैं और उसकी नेटवर्किंग कर रहे हैं तो आपके आठों तारों पे डेटा ट्रांसमिट होता है। फ्रेंड्स, अगर आपको क्रॉस केबल के थ्रू दो कंप्यूटर लैपटॉप को आपस में कनेक्ट करना है तो आप कोशिश कीजिएगा एक हज़ार एम बी पी एस वाले कनेक्टर की कलर कोडिंग के हिसाब से कनेक्टर बनाएँ, जिससे आपको ज़्यादा स्पीड मिल सके। फ्रेंड्स, यही तरीका आपका वायरलेस नेटवर्किंग में भी काम करता है। आप यहाँ देख रहे हैं कुछ राउटर सिंगल एंटीने के हैं, कुछ दो एंटीने के हैं, कुछ तीन के, कुछ चार या पाँच के भी हैं। आप जितने अच्छे से अच्छा राउटर लगाएंगे आपकी नेटवर्किंग में डेटा ट्रांसफ़र उतनी ही तेज़ी से होगा। अगर आप ऑफिस में नेटवर्किंग करते हैं तो कोशिश करिए आप अच्छे से अच्छा राउटर लगाएं, क्योंकि जितने अच्छे से डेटा ट्रांसफ़र होगा आपका नेटवर्किंग में सॉफ्टवेयर भी उतनी ही तेज़ी से काम करेगा। आजकल जो वायरलेस लैन कार्ड आते हैं उनकी डेटा ट्रांसफ़र स्पीड एक हज़ार एम बी पी एस से भी ज़्यादा होती है। फ्रेंड्स, मैंने देखा है अगर लोगों को इंटरनेट का यूज़ करना होता है तो अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट चालू करके उससे कनेक्ट हो जाते हैं, लेकिन वह अपने लोकल एरिया नेटवर्क से बाहर चले जाते हैं। तो मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने मोबाइल का इंटरनेट पूरे नेटवर्क में शेयर कर देंगे। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि सभी कंप्यूटर या लैपटॉप आपके मोबाइल के हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो, वह अपने लोकल एरिया कनेक्शन पर कनेक्ट रहकर भी आपके मोबाइल का इंटरनेट का यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं अगली वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि मैं जियो के इंटरनेट को अपने लोकल एरिया नेटवर्क पर कैसे शेयर करूंगा, वह भी अपने मोबाइल हॉटस्पॉट से कनेक्ट किए बिना, ताकि लोकल नेटवर्क पर स्पीड स्लो ना हो। क्योंकि अगर हम अपने सारे लैपटॉप या कंप्यूटर को अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट या हॉटस्पॉट डोंगल के थ्रू कनेक्ट करते हैं तो वो एक नेटवर्क पर तो आ जाते हैं, मगर उसके थ्रू हमें नेटवर्किंग में स्पीड नहीं मिल पाती, जिससे हमारे नेटवर्क में स्पीड से डेटा ट्रांसफ़र नहीं होता और सॉफ्टवेयर स्लो चलते हैं। अगली वीडियो में मैं इसके बारे में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा और आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा। इसलिए आप वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें। फिर उसके बगल में बेल के आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको नई वीडियो का रिमाइंडर मिल सके। फ्रेंड्स, अगर आपको चेक करना हो कि आपका लैन कार्ड एक हज़ार एम बी पी एस को सपोर्ट करता है कि नहीं, तो इसके लिए my computer पर राइट क्लिक करिए। वहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई पड़ेगा मैनेज, उस पर क्लिक करिए। फिर आपको एक विंडो ओपन होगी। यहाँ आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है डिवाइस मैनेजर, इस पर क्लिक करिए। फिर राइट हैंड साइड पे एक विंडो ओपन होगी जहाँ पे आपके कंप्यूटर लैपटॉप में जितने हार्डवेयर लगे हैं वो दिखाई देने लगेंगे। वहाँ नेटवर्क अडाप्टर के बगल में एक एरो है, उस पर क्लिक करिए। फिर आपको आपके कंप्यूटर लैपटॉप में जितने नेटवर्क अडाप्टर हैं वो दिखाई दे रहे हैं। आप लैन कार्ड के ऊपर राइट क्लिक करिए, प्रॉपर्टीज़ में आइए, फिर एडवांस पे क्लिक करिए, फिर यहाँ पे स्पीड पे क्लिक करिए।
फिर आपको वैल्यू पे क्लिक करिए। यहाँ आपको अगर एक गीगाबाइट पर सेकंड दिखा रहा है तो इसका मतलब आपका LAN card one G B transfer rate को सपोर्ट करता है। आपको वन जी बी पर सेकंड की स्पीड तभी मिल सकती है जब आपका router one G B per second को सपोर्ट करता हो। तो कोशिश करिए आप राउटर को अच्छी क्वालिटी में लगाएँ। अगर आप क्रॉस केबल के थ्रू दो कंप्यूटर या लैपटॉप को आपस में कनेक्ट कर रहे हैं तो आपको इतनी स्पीड तभी मिलेगी जब आप केबल के कनेक्शन ऐसे करें कि आठों तारों पे सिग्नल ट्रांसफ़र हो और आपका दूसरा कंप्यूटर या लैपटॉप भी one gigabyte per second transfer rate के लैन कार्ड को सपोर्ट करता हो। नेटवर्क में डेटा ट्रांसफ़र की प्रैक्टिकल टेस्टिंग के लिए स्टेटस बार पर राइट क्लिक करिए, फिर टास्क मैनेजर पर क्लिक करिए। आपको एक विंडो ओपन होगी, वहाँ पे परफॉर्मेंस पर क्लिक करिए। फिर आपको आपका एथरनेट और वाईफाई दिखाई पड़ेगा। फिर आप एक मूवी की फ़ाइल कॉपी कर लीजिए, विंडो are के थ्रू रन कमांड को ओपन कर लीजिए। फिर आपको नेटवर्क में जिस कंप्यूटर पे स्पीड टेस्ट करनी है उस कंप्यूटर का नाम डबल स्लैश करके टाइप करके ओके करिए। फिर वो कंप्यूटर की जो ड्राइव शेयर होगी वो ओपन हो जाएगी, वहाँ पे फाइल पेस्ट कर दीजिए। फिर आप यहाँ देखेंगे ये नेटवर्किंग वाईफाई से चल रही है, तो वाईफाई में ट्रांसफ़र रेट यहाँ पे दिखा रहा है। इस समय आप देख रहे हैं मैंने मोबाइल हॉटस्पॉट के थ्रू नेटवर्किंग किया है, तो एक लैपटॉप से दूसरे लैपटॉप में डेटा ट्रांसफ़र कर रहे हैं, तो ये स्पीड आ रही है। मैं दूसरी वीडियो में आपको राउटर के थ्रू, मोबाइल हॉटस्पॉट के थ्रू व लैन केबल के थ्रू व क्रॉस केबल के थ्रू डेटा ट्रांसफ़र स्पीड दिखाऊंगा कि अलग-अलग ऑप्शन के थ्रू नेटवर्किंग करने में स्पीड में कितना अंतर होता है। फाइल को पेस्ट होते वक्त आपका जो स्पीड दिखा रही होती है वही आपकी नेटवर्किंग पर डेटा ट्रांसफ़र स्पीड होती है। आप सोचते हैं कि आप one G B per second transfer rate मिल जाए, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आप जो फाइल कॉपी करते हैं वह आपके हार्ड डिस्क में होती है और नेटवर्किंग के थ्रू दूसरे कंप्यूटर की हार्ड डिस्क में वो फाइल पेस्ट करते हैं। और आप जो हार्ड डिस्क यूज़ करते हैं उसकी नॉर्मल ट्रांसफ़र स्पीड 40 से 50 M B P S per second की होती है। अगर आपको अपने ट्रांसफ़र रेट की स्पीड और बढ़ानी है तो आप S S D hard disk use करें। SCSI hard disk normal hard disk की तुलना में काफ़ी महंगी पड़ती है, मगर इसके डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड नॉर्मल हार्ड डिस्क से कहीं ज़्यादा होती है। इसमें कोई मोटर नहीं लगी होती है और ना ही कोई प्लेटर होता है। इसमें डेटा को स्टोर करने के लिए आईसी का यूज़ किया जाता है। इस मेमोरी आईसी की ट्रांसफ़र स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। आप देखेंगे कि एप्पल के लैपटॉप जितने पतले होते हैं उनमें भी वही हार्ड डिस्क लगी होती है। आप उस लैपटॉप को ऑन करते हैं तो वो तुरंत ऑन हो जाते हैं। वह इतनी जल्दी ऑन इसलिए होते हैं क्योंकि जब आप लैपटॉप को ऑन करते हैं तो पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से मेमोरी में आता है। आपका यह फंक्शन जितनी जल्दी काम करेगा आपका लैपटॉप उतनी ही तेज़ी से ऑन होगा। अगर आपको अपने लैपटॉप पर कंप्यूटर को ऑन होने की स्पीड व नेटवर्क में डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड और ज़्यादा बढ़ानी है तो कंप्यूटर या लैपटॉप पर नॉर्मल हार्ड डिस्क की अपेक्षा S S D hard disk का यूज़ करें, नहीं तो कम से कम आप सर्वर में तो इस हार्ड डिस्क का यूज़ करें।
आप इसका प्राइस ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट से एसएसडी हार्ड डिस्क करके देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा आउटडोर नेटवर्किंग डिवाइस जिसके द्वारा आप कई किलोमीटर की नेटवर्किंग कर सकते हैं, व लोड बैलेंसर डिवाइस जिसके द्वारा आप कई इंटरनेट कनेक्शन एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं, और डीएनएस सर्वर और ऐसी ही कई नेटवर्किंग टिप्स और ट्रिक्स के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें व उसके बगल में बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको नई वीडियो का रिमाइंडर मिल सके। आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें।